Hello friends, welcome to My Legal Code. I am Ashu R Lawania. देखिए, जैसा कि हम सब जानते हैं pcs 2020 एग्जाम्स होने वाले हैं और जहां तक हमें पता है लगभग तीन महीने बाद यूपीपीसीएस का भी एग्जाम है। Polity is one of the major parts as everyone knows about it. आज इसी की सीरीज में हम आगे बढ़ते हुए स्टार्ट करेंगे सेकंड चैप्टर, जिसका नाम है एक्सटर्नल इफेक्ट ऑन कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब कि भारतीय संविधान पर बाहर के देशों के संविधानों से क्या-क्या प्रभाव पड़े, इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। आपका मैं एक कंफ्यूजन और क्लियर करना चाहता हूं। मैं बाय मिस्टेक द प्रियम्बल का जो चैप्टर है उसमें बोल गया हूं सेकंड चैप्टर, वो सेकंड नहीं है, वो थर्ड चैप्टर है, उसे मेंड कर लीजिएगा। Okay, continue to the point, that is external effect on the constitution, इसी के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर व टेलीग्राम पर। बस आपको सर्च करना है My Legal Code और उसे सब्सक्राइब कीजिए। आप इस लेक्चर का पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से। आप हमसे डायरेक्टली भी कनेक्ट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट के through, that is W W W dot my legal code dot com. व किसी भी कंफ्यूजन के लिए ट्वेंटी फोर इंटू सेवन व्हाट्सएप कर सकते हैं। WhatsApp contact is triple nine zero five double four double four zero. So now come to the chapter external effect on constitution, मतलब कि भारत के संविधान पर बाहर के देशों के संविधान के क्या-क्या प्रभाव पड़े हैं, इसी के बारे में चर्चा करेंगे यहाँ पर। First point is the idea of the preamble has been borrowed in Indian constitution from the constitution of USA. देखिए, जब हम देश के संविधान को पढ़ते हैं तो उसमें सबसे पहले होता है प्रस्तावना। तो संविधान में प्रस्तावना का कॉन्सेप्ट, प्रस्तावना रखने का कॉन्सेप्ट किस देश के संविधान से लिया गया, वो था संयुक्त राज्य अमेरिका, मतलब कि USA, United States of America. Next, in Indian political system the constitution is supreme. देखिए, आपसे कोई भी पूछे कि भारतीय राज्य व्यवस्था में सुप्रीम क्या है, सर्वोपरि क्या है, तो वो है हमारे देश का संविधान। मतलब कि हमारे देश में जितनी भी शासन व्यवस्था है, देश को चलाने की जो भी प्लानिंग्स, प्रिंसिपल्स हैं, सिद्धांत हैं, वो इसके संविधान के दायरे में रहकर ही हो सकते हैं, इसको हम क्रॉस नहीं कर सकते हैं, इसीलिए the constitution is supreme. Next, the concept of judicial review in India has been adopted from the constitution of USA. देखिए, जो हमारे देश में न्यायिक पुनरीक्षण का एक पद्धति है, न्यायिक पुनरावलोकन भी कहते हैं, ये कहाँ से लिया गया है? ये लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका से। मतलब ये होता क्या है, हमारे देश में कानून बनाने वाली जो भी संस्थाएं हैं, चाहे वो राज्य की विधायिका हो, चाहे संसद की लोकसभा राज्यसभा हो, ये कोई कानून बनाती हैं और बाद में चल करके कोई कोर्ट में चैलेंज कर देता है कि ये किसी भी तरीके से किसी के इंडिविजुअल के फंडामेंटल राइट्स या इंडिविजुअल उसके पर्सनल राइट्स को वायलेट करते हैं, तो ऐसे केस में हमारे देश की जुडिशियरी को पावर है कि वो उसको संज्ञान में ले सकती है और उसकी जांच के बाद अगर ऐसा पाया जाता है कि किसी के भी फंडामेंटल राइट्स को ये वायलेट कर रहे हैं, तो ऐसे कानून को, बनाए हुए कानून को हमारे देश की जुडिशियरी कैंसिल कर सकती है। इसी को कहते हैं जुडिशियल रिव्यू। इसके और भी कई मतलब होते हैं, लेकिन जो मेन मतलब है वो मैंने आपको बता दिया है। Next, the feature of federal system of the Indian constitution is inspired by the constitution of Canada. हमारे देश में जो संघीय पद्धति है, मतलब कि संघ, संघ कैसे, राज्यों का संघ है, यूनियन टेरिटरी है, इतने इन सबसे मिलकर के बना है। तो ये फेडरल सिस्टम जो है, फेडरल सिस्टम जो है संघीय पद्धति, ये कहाँ से ली गई है? ये ली गई है संविधान कहाँ के से? कनाडा के से। Next, Indian parliamentary system is different from the British parliamentary system in India that has the system of judicial review. देखिए, भारतीय पार्लियामेंट्री सिस्टम कई मायनों में ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम के बिल्कुल इक्विवेलेंट है, लेकिन एक मायने में बिल्कुल अलग है, वो है जुडिशियल रिव्यू। मतलब कि हमारे देश में जुडिशियल रिव्यू है, ये अमेरिका में भी है, लेकिन ब्रिटेन में जुडिशियल रिव्यू नहीं है। Next point, the system of judicial review exists in. देखिए सेम पॉइंट आ गया, जो जुडिशियल रिव्यू है, न्यायिक पुनरीक्षण, ये किस किस देश में है? इंडिया और यूएसए। इनफैक्ट इंडिया ने यूएसए से ही ये प्रोविजन लिया था। Next, common characteristics between the federal system of India and America. देखिए भारत भी फेडरल सिस्टम है, क्वासी फेडरल हालांकि बोला जाता है, लेकिन है फेडरल सिस्टम, मतलब संघीय पद्धति है। ये संघ है, राज्यों का संघ है, केंद्र शासित प्रदेशों का संघ है, लेकिन क्या है ये? है तो संघ ही, इसी को कहते हैं फेडरल सिस्टम। तो इंडिया के फेडरल सिस्टम में और अमेरिका के फेडरल सिस्टम में कॉमन क्या है, मतलब क्या ऐसी चीज़ है जो एक जैसी है, वो है a federal supreme court for interpretation of the constitution. देखिए कहीं ना कहीं जुडिशियल रिव्यू से कनेक्ट करती है ये। हमारे दोनों देशों में एक चीज़ कॉमन है, हमारे देश की और अमेरिका की फेडरल कोर्ट, सेंट्रल कोर्ट, ठीक है, वो क्या करती है, चाहे अमेरिका की कोर्ट अमेरिका के संविधान के बारे में इंटरप्रीट कर सकती है, या भारत की जो कोर्ट है सुप्रीम कोर्ट, वो हमारे देश के संविधान के बारे में इंटरप्रीट कर सकती है। मतलब कि कुछ भी गलत प्रावधान होंगे, कानून गलत बनाए जाएंगे, तो संविधान को की परिभाषा को कोर्ट समझा सकती है, ठीक है। यहाँ से next, in United States of America federal form of government exist. Same वही है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में भी फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। कॉन्करेंट लिस्ट, देखिए समवर्ती सूची बोलते हैं इसे, डिस्क्राइब्ड इन सेवेंथ शेड्यूल। जब आप संविधान का सातवीं अनुसूची को पढ़ रहे होंगे तो वहां पर इसके चर्चा की गई है किसके बारे में, समवर्ती सूची। तीन सूचियों के बारे में बात की गई है, union list, state list and concurrent list. यहां पर बात कर रहे हैं कॉन्करेंट लिस्ट की। तो समवर्ती सूची का जो कॉन्सेप्ट है वो कहां से लिया गया है, वो लिया गया है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ठीक है। Next, the concept of fundamental duties has been taken from, ठीक है, जो मौलिक कर्तव्यों का जो सिद्धांत है, मौलिक कर्तव्यों की जो अवधारणा है वो कहां से ली गई है, रशियन कॉन्स्टिट्यूशन से, मतलब कि रशिया के कॉन्स्टिट्यूशन से। Next, the concept of the directive principles of state policy in the constitution has been adopted from the constitution of Ireland. मतलब कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत जो हैं वो आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। कहां से लिए गए हैं? आयरलैंड देश के संविधान से। In giving representation to talent, experience and service in the composition of Council of States, the constitution makers of India were influenced by the example of Irish Republic. देखिए, जो आपको पता होगा कि हमारी जो राज्यसभा है उसमें कुछ टैलेंट, एक्सपीरियंस और सर्विसेज के आधार पर भी कुछ प्रतिनिधियों को चुना जाता है। कुछ प्रतिनिधियों को किसके आधार पर चुना जाता है? टैलेंट, एक्सपीरियंस एंड सर्विस के आधार पर। तो ये जो आइडिया था ये कहाँ से लिया गया था? ये लिया गया था आयरिश रिपब्लिक, मतलब कि आयरिश गणराज्य के संविधान से। आयरिश मतलब वही Ireland, don't be confused about that. Okay, next, the constitution of India is the longest one in the world. सब जानते हैं भारतीय संविधान पूरी दुनिया में सबसे लंबा संविधान है, ठीक है। इसका एक रीजन ये भी है, मैं आपको अभी बता देता हूं कि हमारे देश में केंद्र का तो संविधान पूरा है ही, केंद्र का तो पूरे केंद्र के बारे में तो लिखा ही है, साथ साथ राज्य सरकारों के बारे में भी लिखा हुआ है। इससे भी हमारे देश के संविधान की लेंथ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। ये एक पॉइंट है, this is one of the major points. Next, the tradition of written constitution began from which of the following countries. देखिए, लिखित संविधान की जो प्रथा थी वो कहाँ से शुरू हुई? वो हुई थी अमेरिका से direct. Next, some features borrowed from different constitutions. देखिए, मैंने यहाँ पे पॉइंट्स बनाए हुए हैं, ये मेजर इंपॉर्टेंट कुछ प्रोविजंस हैं जो दूसरे देशों के संविधान से लिए गए हैं। Just take a look. Fundamental rights USA, parliamentary system Britain, emergency provisions Germany. Germany के कॉन्स्टिट्यूशन को वीमर कॉन्स्टिट्यूशन बोलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। कैबिनेट गवर्नमेंट ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब कि हमारे देश में गवर्नमेंट एक कैबिनेट के थ्रू काम करती है, एक कैबिनेट गवर्नमेंट होती है। वो कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया है? ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से। यूनियन स्टेट रिलेशंस, जो मतलब केंद्र राज्य के जो संबंध हैं, किस तरीके से संबंध हैं, यूनियन कैसे कोलेबोरेट करेगी, स्टेट कैसे यूनियन को सपोर्ट करेगी, ये सारे जो संबंध हैं ये लिए गए हैं कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन से, मतलब कि कनाडा के संविधान से। नेक्स्ट, रूल ऑफ लॉ, हमारे देश में लॉ का रूल है, ठीक है, लॉ के माध्यम से शासन किया जाता है। ये कहाँ से लिया गया? इंग्लैंड से। प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ, ठीक है, हमारे देश में लॉ के द्वारा सारे प्रोसीजर्स को स्थापित किया गया है। ये कहाँ से लिया गया? Japan. Reserving of bill by governor for president's consideration. आपको पता होगा कि हमारे देश में हर राज्य के राज्यपाल को, क्योंकि राज्यपाल जो होता है वो प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट होता है, राष्ट्रपति अपना ही प्रतिनिधि डायरेक्ट बना करके भेजते हैं। तो गवर्नर को एक पावर होती है, वो अगर राज्य में कोई भी बिल है उसको चाहें तो वो प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए उस बिल को रिजर्व कर सकते हैं, अपने पास रख सकते हैं और उसे आगे नहीं बढ़ाएंगे जब तक वो प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन उस पर नहीं ले लेंगे। तो ये कॉन्सेप्ट भी कनाडा से लिया गया है। Next and last, India as the union of states with greater powers to the union. आपको पता होगा कि हमारा देश जो है राज्यों का संघ है, लेकिन इसमें भी सबसे ज़्यादा पावर्स जो मिली हुई हैं राज्यों के कंपैरिजन में केंद्र को ज़्यादा मिली हुई हैं। तो केंद्र को ज़्यादा पावर्स का प्रावधान कहाँ के संविधान से किया गया? That is from Canada. तो ये था हमारा chapter 2 of Indian polity and governance one liner form में। ये चैप्टर था भी बहुत छोटा। थर्ड चैप्टर को मैं जल्दी ही अपलोड करूंगा, लेकिन आप तब तक वीडियोस को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आप हमसे डायरेक्ट कनेक्ट हो सकते हैं हमारी वेबसाइट के थ्रू W W W dot my legal code dot com व किसी भी कंफ्यूजन के लिए व्हाट्सएप कर सकते हैं twenty four into seven. WhatsApp contact is triple nine zero five double four double four zero. For more videos stay tuned with my legal code. Thanks to subscribe. Good luck and bye bye.